नमस्कार मैं रीमा आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ रीमा कीचन में आज मैं बनाओंगी भिंडी पकोड़ा तो चलिए भिंडी पकोड़ा बनाना सुरू करते हैं बनाने के लिए हमें चाहिए भिंदी 8-10 इसे धो कर अच्छी तरह काट लिए हैं आगे और पीछे बीच में कट कर लिए हैं नमक, गरम मसाला, हल्दी पाउडर, लाल मिर्श पाउडर, धनिया पाउडर, बेशन, आधा कटोरा, जीरा, जीरा और काली मिर्श का पाउडर और तेल चाहिए पकौरा बनाने के लिए इस बेशन का घोल त्यार कर लेते हैं सबसे पहले इस बेशन को बरे बरतन में रफ लेते हैं और इसमें सभी मसाला डालेंगे हल्दी पाउडर, हाप चम्माच, लाल मिर्श पाउडर, एक चोथाई चम्माच, जीरा और काली मिर्श का पाउडर, एक चोथाई चम्माच गरम मसाला एक चोथाई चम्मच धनिया पाउडर एक चम्मच जीरा हाप चम्मच नमक एक चम्मच या फिर न स्वाद के अंस्वाद डाले सभी को अच्छी तरह मिला देना है और थोरी थोरी पानी डालकर इसका घोल त्यार करना है सभी को अच्छी तरह मिला दिये है अब इसमें पानी थोरी थोरी डालकर इसका घोल त्यार करेंगे ये घोल त्यार हो चुका है अब पैन को गरम कर लेते हैं पैन गरम हो चुका है अब इसमें दो बड़ा चम्मस तेल डालेंगे तेल गरम हो चुका है भिंडी को बेशन में लपेट कर डालना है इस तरह देशन लगा कर डालेंगे इसमें फ्लेम को मेडियम रखना है प्रॊबादे üzा एट अजया चल्थी आटाटब्स प्रॉड़ादे लगा कर त्रॉड़ादे लगा कर दो दूए गला है अब प्रॉड़ा़धे लोगा कर दो प्रॉड़ादेक झाल झाल दो मिनट बार इसे पलट देना है ये भिंदी का पकोरा गोल्डेन ब्रान हो चुका है अब इसे निकान लेते हैं इसी तरह सभी पकोरा को फ्राइ करेंगे झाल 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 प्राइगे प्राइगे झाल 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 ये ये अब गैस को बन्द कर देते हैं में यह यह जी का पकौरा पुरी तरह बनको चुका है इस एक बर्तन में सर्व करkor Christians अगर हमारी वीदियो कंदा तु मेरे वीडियो को लाइप करें अब वीडियो मेरे चेनल ले, अगर हमारे पकौर्णाय को सब्सक्राइब। ना भूले नीचे घंटी के निशान को दवाए ताकि हमारे आने वाले सारे नई रेस्पी का वीडियो आप सबसे पहले देख सके फिर मिलते हैं अगले वीडियो नमस्कार